यह धार्चुला और वो नैपाल नदी के पार यह यहां से नीचे गए तो फिर सीदे गए क्या है यहां का इस्पेशल पानी है यह देखो यह है इसके पिल्ला डैम इंगार इंटे दो हां काफी लेस हो गया है और पीछे के भी रहा है काफी मस्तरी अब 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 आगा तो गाड़ी चलाना तो यार आज जा रहे हैं हमें आसे अख्की भाई के घर को नीचे धार्चुला और चलते हैं अख्की भाई के आखो यह देखो यह है धार्चुला और वो नैपाल नदी के पार हम तो जा रहे है की भाई के घर को और नैपाल और धार्चुला नीचे है है यहां यार यह देखो हुआ है हम यहां पर लगा लेते हैं अपनी गाड़ी और आगे लगाए ट्रैफिक यहां से आर्मी के ट्रक पास हो रहे हैं हुआ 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 है है सर इसे साथ वाले के गाउं में यह आगे है कौन सा गाउं है गर्वा गर्वा सर गर्वा इसके बाइगा वह लाना है वहां के स्कूल से टीसी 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 इसकूल अब इसकूल अब आप एसे ही अब यह क्या है अब यह सर यह ऐसे गिर के ओ गया होगा तो अब अब यह अब यह अब यह अब यह अब यह अब यह अरे सर्म ऐसे सोरी साथ यह नहीं नहीं सर्थ कजब बेज जती है और यहां थोड़ा रस्ता खराबी है तो आपको आगे मिलते हैं इसका चार्ज भी काफी कम है तो सोच के खूलना बड़ेगा हमने यह और वो देखो यार गाड़ियां कैसे चलनी है इधर ही वा था भाई वो रस्ता तो देखो यार क्या खतरना को अफ रूटिंग है यहां से डालते हैं और यहां पे तो एक पत्थर है बड़ निकल आएं और यह देखो सामने धार्चुला और नैपाल काफी मस्त और ओफ रूटिंग देखो यार तुम इतनी खतरनाक और रोडिंग मतलब क्या ही बोलू यार अब हमने पानी से डालनी पड़ेगी गहरा ना हो यहां पर तो यार यहां से व्यू देखो और यह गाड़ी की कंडिशन देखो और पाड क्या खतरनाक है अब तो आज पूरी ओफ रोडिंग दिखने को मिलने आ लिए आपको ऐसी खतरनाक और अभी तो सही है अभी चलते हैं फटा-फट जहां तक का सही है एक नंबर नजा रहा है यह नदी के उस पार नैपाल और यह धार चुला है इधर का दिखनी रहा एरिया और वहां का भी बट जितना भी दिख रहा है काफी मस दिख रहा है यार बाई यह देखो आर्मी वालों के खोड़े रहे हैं चुला कोट के पाड़ उपर को तो ऐसे नाया और वहां से तो ऐसी खाई है मतलब तुम जन्नादी बहुत जाओगे सिधे स्वर्गी जाओगे वहां से नीचे आओगे तो और यह नैपाल धार्चुला और चलते हैं यह से और सूरज हो गया है सेट संसैट हो गया है आखोसे साप तो ना ही देखेगा गैमरे में यहां से निकल आए हैं कि भाई के घर को और यह देखो यह पर जो टूटा टूटा दिख रहे हैं रोड है और यह पूरी रोड यू यू गूम-गूम के हमने सारी क्रॉस करनी है तो चलते हैं यार तो हम आज मेरे गड़ जा रहे हैं तो देख सकते हैं आप यह हमारे चैनियों यह अब ट्रक्रमय वाले को जातर है और यह अबने सिंगल रोड है और नीचे पूरी खाई। जहां से गए तो फिर गए और देखो आगे से आरहtor ने का घोड़े करने हूं गूडै यह पार करो में और यह अपने उपर नाही आए तो सही है साइड बाइसाइड निकलने की कोशिश करते हैं और यह उपर से आधने का ट्रक और यह देखो यार आप यहां से नीचे नदी बहरी है यह और यहां से नीचे पूरा डाउन है कैसे पत्थर आ रखें यार लैंड सलेट से और पहाड देखो यार कैमरे में तो सब्सक्राइड पर्लेट से नीचे यह तो और यहां से नीचे तो फिर सिधे उपर जन्नत में सीधे और नदी इतनी मस्त भाइन नीचे मतलब काफी प्यारे प्यारे वियू है काफी मस्त वह देखो आपको दिखरी हो तो मुझे तो दिखाने में भी डल लग रहा है यार ग यहां से नीचे देखो यार तो इहां से नीचे गए तो देखो यार तुम कि पुछ और रोट देखो और यहां से नीचे ठखां मतलब फुल core रहाए। और यह दिखो यार पाढ़ काभी बस्त काफी प्यारे एक नंबर वो तो सामने पुरे पत्थरी पत्थर दिख रहे हैं और घास देखो पाड़ों मैं और नदी और चल रहे हैं अक्की भाई के घर को इतना प्यारा वाटरफॉल है यार वो देखो तुम किस उचाई से आ रहा है वो मतलब जस्ट और उसी के वहाँ पर दुसरा है और नीचे पर नदी तुम्हें आर यह वाटरफॉल देखो तो भाई यह राथी फॉल वो देखो इस उचाई से आ रहा है यार और यह देखो यह दूसरा और फिर यहां से नीचे यह कही दूसरा काफी मस्त काफी मज़ेदार रस्ता है यार यह देखो और किस उचाई से आ रहा है यह देखो यह और वो देखो यार उस टॉप से उस टॉप पे जो वाटरफॉल आ रहे है ना यार एक नंबर और चलते हैं यहां से आगे की तरफ और काफी बड़े और काफी मस्त पाड़े हैं याके और यहां पर वार्निंग पत्थर गिरने की तो चलते हैं यार समय रहते रात का वक्त भी होने वाला है तो यार यहां से देखो यार क्या मस्त दिख रहा है यह देखो यार इतना प्यारा दिख रहा है ना गाईज मतलब मैं मतलब सब्दों मैं तो बया करी नहीं सकता हूँ कितना प्यारा दिख रहा है और यह देखो आप रोड कैसी तूट रखी है जगह जगह से काफी सौट रोड कि यहां से नीचे गए तो फिर सीदे गए और पाढ़ देखो यार आप आगे कताई मस्त मतलब मज़ा आगया यार एक नमबर सब दीनी है काफी मज़ेदार और काफी रिस्की भी है यार यहां से नीचे देखो यार आप पहले तो वाटरफॉल देखो ये प्यारा सा अब देखो यहां से नीचे इतने में ऐसी खाई है ना यार वो देखो आगे ये देखो एक और पुल जो नेपाल को जोडता है ये और नीचे में नदी और वहां बारिस हो रही है और ये वाटरफॉल देखो यार आप एक नमबर है और रोड इतनी रिस्की इतनी छोटी सी है बस और नीचे यहां इतनी गहरी खाई है पूरी सीधे आदमी मतलब अन्ट्रेंड तो नहीं आना यार यहां मतलब और अन्ट्रेंड के आया ट्रेंडों के साथ भी हो जाता है ऐसा तो यार आराम से चलना ऐसी रोडो में तो रिस्क लेना बिल्कुल बनता ही नहीं है यार यह देखो, डाउन देखो और वो पुल देखो और यह देखो गाड़ियां और वाटरफॉल की आवास सुनो यार और आगे हो रही है बारिस और यहां से नीचे देखो यार एसी खाई है ना 야 और नीचे देखने का मनी कर रहा है मतलब काफि खतरनाक है और रोड में सड्टनली यह देखो आईसे कोनों-कोनों से ले जाना पढ़ रहा है बीच माँ पानी है तो और कौने से तो फिर नीचे सीधे कोना ही है और चलते हैं आगे तो बारिस हो रही है आगे को देखते हैं और इसमें चार्ज भी काफी कम है तो इसे चार्ज करते हैं और बारिस की बुद्रा आने लगी है यहां को तो carry on करते हैं यार सफर आगे को काफी मज़ा आ गया मतलब यहां के यहां के तो मतलब यह देखो यार ऐसी road ऐसे मस्त मस्त जड़ने मतलब काफी मस्त adventure हो गया है यार तो यार यहां से चलते हैं आगे को और काफी मस्त भी हो है यार यह सामने देखो रोड़ी में जड़ना यह देखो यार और की सुचाई से आ रहे है वा यार इतना ठंड़ा ठंड़ा इतना सुकून वाला पानी मिल लिया न काफी मस्त और यह देखो यार रोड़ इतनी खतरनाक है कि यहां से फिसले तो सीधे फिसली गए और पानी रोड़ में और रोड़ से नीचे पूरी नदी यह देखो यार तो यार यहां पे देखो रोड़ कितनी खतरनाक है और नीचे सीधे नदी जस्ट अलका सा टैर सिलिपनी वाओ और आप नदी में और फिर सीधे उपपर भगवान के पास अल्ला के पास जीजस के पास जिसके पास आप जाना चाहिए उसके पास सीधे काफी खतरनाक और रिस्की रोड़ से हैं और काफी मस्त व्यू भी है मान सरुवर यातरा को भी इसी रोड़ से जाते हैं और अधिक एलासको भी यही रोड है देख सकते हैं आप क्या मस्ता है मतलब यार मैं तो मतलब कुछ बोली नहीं पा रहा हूं यार समझ ही नहीं आ रहा है कैसे बया करूं इस खूपसूरती को आप लोगों को काफी धासू है मतलब कुल मिला के एक नंबर एक नंबर से भी आर सो नंबर है एक सो एक नंबर ना जा रहा नहीं है मजा आ गया मतलब यार दोस्तों यह देखुए कि नदी की आवाज भी आ रही होगी आप लोगों को कि यह देखो और चलते हैं आगे अक्की भाई के घर को तो यार गाड़ी ने मिसिंग करनी अभी भी नहीं छोड़ी है काफी मिसिंग कर रही है और काफी अजीव लग रहा है यार अब तो कि आगे क्या होगा गाड़ी बंद तो नहीं होगी करके काफी डल लग रहा है अपनी जान ऐसा करती तो नहीं थी बट पतानी क्या वो हो रही है प्रॉब्लम इसे पहले कभी करती तो नहीं थी है ऐसा आज पहली बार है इसके साथ ऐसा सफर में काफी भयानक सिच्वेशन है यार अभी हो रही है गाड़ी की टेंशन जो ले है और व्यू जो एंजोई गर इतना प्यारा देखो आप वाटरफॉल कितना प्यारा फूट रहा है यार कितना प्यारा आ रहा है पतानी किस कोनों से पर काफी मस्त एक नमबर और चलते हैं ये देखो यार आवाद सुन रहे हो गया आप काफी मेसिंग कर रही है और यहां को घरवर है नहीं पाड़ी पाड़ तो यार ऐसे इलाकों में जब भी आओगे तो अच्छे से सारी तैयारी करते हुए गाड़ी तुरंत रेज छोड़ दे रही है एक यह दिक्कत हो रही है इसमें यह पहले गेर में हम अभी क्या कर दिया है बैठे रहे न आराम से गिर जाएंगे ऐसे तो अच्छे से रखे रहे वाओ फिसल गया है ऐसे रस्तों में मत कहें तो फिसल गया और बाकि जो आज कवर नहीं कर पाई वो कल कवर करेंगे काफी वाटरफॉल हमने छोड़ दिये और काफी काफी मस्त नजारे उनको हम कल दिखाएंगे आपको सब्सक्राइब के साथ पतानी क्या हो गया है कि देखो यार इसके उपर पत्थर गिर गया और पूरा और यह देखो यार यह न्यूटल में तो बिल्कुल भी अभी वो नहीं कर पा रही है और स्टार्ट होने में भी काफी वक्त लगा रही है तो यार दिक्कत होगी है वो भी ऐसी जगह जहां दूर दूर तक का हमें कोई मेकानिक नहीं मिलने वाल है बस देखने को मिलने वाले तो ऐसे प्यारे वाटरफॉल और पाडियां तो चलते हैं आर आगे को कि इचको काफी पत्थर नीचे गिर रहे थे देखो जश्त लटके ही नीचे गिरने को तो यार मौत से खेलना काम हो गया आज तो यह देखो यार लेंड फ्लाइट और इतना सारा पानी पाड़ों को चीड़ते हुए आता है पत्थर वत्थर यह देखोए कोई भी गिर सकते हैं निकलते हैं यहां से फटा-फट और काफी साम होगी है और यह देखो यार वो सामने दिख रहा है छिरकिल्ला डेम कौन सा डेम छिरकिल्ला डेम वो सामने वो गरगवा वो पर जाना है अक्की भाई के घर वो पर इसके पीछे तरफ इसी उचाहिम है और चलते हैं वहां काफी प्यारा और दाई यहां पे गाड़ी दो रहे हैं और क कि चले आंसे साही है मेरा पैर पूरा गिला हो गया है तो यार यह देखो वाटरफॉल काफी प्यारा और यह रोड है छिर्किला डैम वाली वह सामने है छिर्किला डैम पानल देखो आवाज सुनो यार अवे कई महली है और यह सामने पर डैम डैम में जलगी है यह देखो यह है छिर्किला डैम और यहां से लेके वह वहाँ पे तक का काफी बड़ा वहाँ पे एक वाटरफॉल भी आ रहा है काफी मसते यार और रात होगी है काफी चल रहें अक्की बाई के गर को यहां उपर अक्की बाई का गर कहीं तो यार भाई आसमान में चांद इतना मसत लग रहा है और रात देखो तुम गाड़ी के आगे कुछ दिखनी रहा है यह अक्की बाई इतने दूर आये थे तो सोचा यहां का इस से तो अंदेरा हो रख है है हमको तो यहां काफी लेट हो गया है और पीछे पर दिख रहा है चांद काफी मसते और अभी जाते हैं अक्की बाई के घर को अभी जा रहे हैं अक्की बाई के घर को और वो पर पर दिख रहा है चांद और रोड तो देख लो यार आपको दिख नहीं आई है और सिगनल तो बिल्कुल है नहीं आर तो वीडियो अप्लोड तो हम कर नहीं सकते हैं यहाँ आभी ना सिगनल है ना लाइट अट मज़े आया तोटली काफी सुकून है तो भाई टाइम हो रहा है अभी नौ अठार और यह सामने पर है छिर गिल्ला डैम जहां लाइट है दिख रही है और यह उपर पर जो लाइट है वो बैठे हैं कि भाई और उपर को आते आते जो आलत खराब हुई है ना भाई अभी तो आदे रस्ते में भी नहीं पहुँचे है और जो वहाँ पर हलकी से लाइट दिख रही है यहाँ पर बैठ रहे हैं दाई और यार हालत पूरी खस्ती हो गी है अक्की भाई उपर से बुला रहे हैं चलते हैं उपर और यह रस्ता है रस्ते में चल ले हैं काफी गर रस्ता है चल ले हैं आदा एक घंटा हो गया चलते चलते वह आगे पर हैं वो लोग रुख गए तिसरा स्टॉप है आठ स्टॉप है टोटल रात के 10-30 बजे हमें दिखा है सपेद गुलाब का फूल और काफी बड़ा पेड है गुलाब का काफी मस्त और यह हैं अक्की भाई हमने कहीं और जाने है वहां को चलते हैं यह आगे चलने हैं अक्की भाई और यार हम यह से इतना उपर आगे हैं नीचे तो आप कुछ दिखे नहीं रहे हैं कल दिखाएंगे आपको जस्ट अम पाहाड के लेवल पे अभी सब्सक्राइब के लिए फ्यू मॉमेंट्स लेटर टू थाज़न येज लेटर वन इटेनलिटी लेटर तो यार फाइनली अक्की भाई के घर के बार पहुंच गये हैं अक्की भाई मम्मी को बला रहे हैं और इतने उपर आगे ना यार काफी उपर आरे खोज़े मैं हूँ हुआ हुआ है